नमस्कार दोस्तों, आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि हम HRMS में Sick Leave किस तरीके से अप्लाई करें। आप लोगों में से कई लोग बीमार भी पड़ जाते होंगे तो वो पीएमसी लेके आते हैं, या हो सकता है कि वो रेलवे हॉस्पिटल में भर्ती करा के अपना कोई इलाज करवाते होंगे, तो वहां पर उनको आवश्यकता पड़ती है Sick Leave की। अब Sick Leave क्या होती है, किस तरीके से लेनी है, कब आपको मिलेगी, किस तरीके से डिडक्ट होगी, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। तो गाइज वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, कहीं भी स्किप नहीं करना है, और यार channel पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करना है। हाय गाइज, मैं हूं रवि और स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब channel पर। तो गाइज यार आपको मेरी वीडियो से कुछ स्किल मिलती है, आपका कुछ सॉल्यूशन होता है, कुछ मोटिवेशन मिलता है, तो यार इस channel को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने साथी कर्मचारियों से भी सब्सक्राइब करवाइए। तो गाइज यहाँ पर मेरे पास एक कमेंट बहुत ज्यादा आ रहा था कि सर हम किस तरीके से HRMS में Sick Leave apply करें। कोई लोग पीएमसी बोल रहा है कि हम पीएमसी लाए हैं तो किस तरीके से हम Sick Leave apply करें। कोई अगर मान लीजिए हॉस्पिटल में भर्ती है तो वो किस तरीके से Sick Leave apply करे। और LHAP और Sick Leave में दोनों में कुछ अंतर है, वो भी मैं आपको बता दूंगा। लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे कि आप Sick Leave किस तरीके से अप्लाई करोगे। तो गाइज हम यहाँ पर थोड़ा सा थ्योरेटिकल डिस्कस कर लेते हैं। मान लीजिए अगर आप पीएमसी लेके आते हैं, पीएमसी आपको तीन दिन की मिलती है, तो पहले क्या होता था कि हम पीएमसी लाते और लाके दे देते तो हमारी तीन दिन की छह LHAP कट जाती थी। लेकिन अगर आप HRMS में अप्लाई करोगे तो वहां पर आपका तीन दिन ही दिखाता है। तो इसको भी हम लास्ट में देख लेते हैं कि आपका वो तीन दिन नहीं, एक्चुअल में आपका पूरा छह दिन ही जाएगा, यानी कि डबल ही आपकी लीव वहां पर कटेगी। तो HRMS में Sick Leave को Sick Leave नहीं बोला गया है, यहाँ पर Commuted Leave बोला गया है, COL, commuted leave. Commuted leave का मतलब है आप मतलब बीमार थे, आप सिक पर थे, उसको आपको कम्यूट कराना है, यानी कि आपकी LHAP जो होती है उसको अगर आपको कम्यूट कराना है तो उसको ही आप बोलते हैं Commuted Leave. तो जो आपकी Sick Leave होती है वो एक्चुअली में LHAP से ही कटती है। LHAP को आप बिना सिक के भी ले सकते हैं, लेकिन वहां पर आपको आधी पेमेंट मिलेगी। अगर आपको LHAP को कम्यूटेड कराना है, पूरा पेमेंट उठाना है, तो वहां पर आपको सिक से संबंधित कोई भी सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। जब आप HRMS में Commuted Leave apply करने के लिए जाओगे तो वहां से आपसे वो नेसेसरी डॉक्यूमेंट मांगेगा, तो वहां पर आप अपना सिक सर्टिफिकेट दे सकते हैं, कोई पीएमसी लेके आया तो वो वहां पर अपलोड कर सकते हैं। तो जो भी उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट है वो वहां पर अपलोड आपको करना है, उसके बाद ही आपको Commuted Leave मिलेगी, यानी कि Sick Leave मिलेगी, और जो भी आपकी LHAP का बैलेंस है उसमें से आपका डबल बैलेंस कट जाएगा। अगर आप केवल सिंगल LHAP apply करते हो तो वहां पर आपका LHAP ही कटेगा और आपको वहां पर आधी पेमेंट मिलेगी। तो गाइज इस बात को आपको ध्यान रखना है कि आप Commuted Leave चाहते हैं या LHAP चाहते हैं, वो आपके ऊपर डिसीजन। तो चलते गाइज हम लैपटॉप की स्क्रीन पर और देखते हैं कि आप किस तरीके से Sick Leave यानी कि Commuted Leave apply करोगे HRMS। तो गाइज जब हम लॉगिन हो चुके हैं एक एम्प्लॉय की आईडी से, और आज के वीडियो में हम देखेंगे कि आप Sick Leave किस तरीके से ले सकते हैं, यानी कि आप बीमार हो जाते हैं उसके बाद अगर आप अपनी LHAP को कम्यूट कराना चाहते हैं तो किस तरीके से कराओगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको HRMS में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको इस लीव मैनेजमेंट वाला ऑप्शन है, इस पे जाना है, इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब सबसे पहले हम हमारा लीव बैलेंस चेक कर लेते हैं। माई लीव बैलेंस पे जाएंगे और यहाँ से हमारा लीव बैलेंस चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप नोटिस करिए कि जो हमारा LHAP का बैलेंस है वो हमारा 149 है, यानी कि एक सौ उनचास है, और अभी हम सिक लीव अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फिर से लीव मैनेजमेंट वाले ऑप्शन में जाते हैं और यहाँ से न्यू एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे जाएंगे। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आपकी डिटेल आ जाएगी। उसके बाद हम नीचे आते हैं। नीचे आने पर आपको यहाँ से नेचर ऑफ लीव सेलेक्ट करना है कि आपको लीव का टाइप क्या रखना है। तो यहाँ से हम प्लीज सेलेक्ट पे जाते हैं तो देखिए हमारे पास कई सारी लीव आ जाती है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आता है लीव ऑन हाफ एवरेज पे, यानी कि LHAP, और एक ऑप्शन आता है हमारे पास Commuted Leave यानी कि COL। अब यहाँ पर LHAP और Commuted Leave में थोड़ा सा अंतर है, इस चीज को आपको देखना है। LHAP आप कैसे भी ले सकते हैं, आप जरूरी नहीं है कि आप बीमार हो तभी आप LHAP लो। आपको अगर कोई काम है, आपके पास और छुट्टी नहीं है, आपके पास LHAP छुट्टी है तो आप LHAP ले सकते हैं। जरूरी नहीं है कि बीमार होने पर ही LHAP ली जाए, वहां पर बस कंडीशन ये रहेगी कि आपको हाफ पेमेंट मिलेगा। लेकिन आप किसी भी LHAP को अगर कम्यूट कराना चाहते हैं, पूरा पेमेंट उठाना चाहते हैं, तो वो आपको सिक के केस में ही कर सकते हैं, यानी कि आप बीमार हो गए और फिर आप अगर सिक सर्टिफिकेट ला के देते हैं तब जाके ये आपकी लीव कम्यूटेड होगी, यानी कि वो आपकी LHAP commuted होगी और वहां पर आपकी दो LHAP कटेंगी एक दिन की, तो उसको हम बोलते हैं Commuted Leave, यानी कि हम हमारी LHAP को कम्यूट कराना चाहते हैं और वो सिर्फ सिक के केस में ही होगा। अगर मान लीजिए आपने पहले LHAP apply कर दिए और आप सिक में थे, उसके बाद आके आप उसको कम्यूट कराना चाहते हैं, तो पहले आप अपनी LHAP को कैंसिल करवाइए, उसके बाद फिर आप Commuted Leave apply करिए उस पीरियड की। तो फिलहाल हम यहाँ पर सिक लीव देखते हैं। तो सिक लीव के लिए आपको यहाँ पर Commuted Leave, ये COL leave है, इसको आपको सेलेक्ट करना है। इसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद देखिए हमारे यहाँ पर हमारी जो LHAP थी उसका बैलेंस यहाँ पर शो करने लग गया है कि हमारे पास इतना बैलेंस बचा हुआ है हमारी LHAP का। तो यहाँ से हम डेट चूज कर लेते हैं कि हम कब से कब तक कम्यूट करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। तो मान लीजिए मैं यहाँ से 9 अगस्त से लेके और 11 अगस्त तक का पीएमसी लेना चाहता हूँ। मैं भाई बीमार रहा था और उस दौरान मैंने यहाँ पर 3 दिन का पीएमसी लिया, या आपका ज़्यादा दिन का भी हो सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको कितने दिन का लेना है। तो यहाँ से हम डेट सेलेक्ट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक डेट सेलेक्ट कर लिया ये वाला, और अप टू में मैं कर लेता हूँ ये वाला, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए हमारा 3 डेज का Commuted Leave हो गया है। अब कई लोगों को कंफ्यूजन होता है कि सर हम तो Commuted Leave ले रहे हैं तो यहाँ पर हमारा सिंगल बैलेंस ही क्यों आ रहा, हमारा तो 6 दिन का कटना चाहिए और यहाँ पर तो 3 दिन ही दिखा रहा है, क्योंकि हमारी Commuted Leave डबल में कटती है ना। अगर आप 3 दिन सिक में रहे तो आपका 6 दिन कटेगा, आप 2 दिन रहे तो 4 दिन कटे रहे, और अगर आप 10 दिन रहे तो आपका 20 दिन कटेगा। तो यहाँ पर देखिए हमने लीव लिए 9 तारीख से 11 तारीख तक, यानी कि 3 दिन का। तो भाई जो हमारा लीव पीरियड था, जो हमारा सिक का पीरियड था, वो तो हमारा 3 दिन ही था ना।
तो ये डेट काउंट करता है तो ये थ्री डेज आएगा। आपको इससे घबराने की आवश्यकता नहीं है कि यहाँ पर हमारा डबल बैलेंस नहीं आ रहा है। जब आपकी लीव सैंक्शन हो जाएगी तो आपकी LHAP में से ये बैलेंस डबल कट जाएगा, यानी कि ये तीन की जगह छह कट जाएगा। जितनी भी आप Commuted Leave लेना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग ये बैलेंस आपका कट जाएगा। उसके बाद हम नीचे आते हैं और उसके बाद यहाँ पे आपको ग्राउंड लिखना है कि आप Commuted Leave क्यों लेना चाहते हो। तो जाहिर सी बात है आप बीमार थे इसलिए आप लेना चाहते होंगे। तो यहाँ पर मैंने एक रिमार्क डाल दिया है, आपको अपने हिसाब से रिमार्क डालना है, जो भी आपका इशू है उसके हिसाब से आपको डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, ये कंपलसरी फील्ड है। अगर आप Commuted Leave लेना चाहते हैं तो आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। अब आप लोग पूछोगे कि सर क्या सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करें, तो यहाँ पर आप अपना अगर कोई प्राइवेट सिक लेके आ रहा है, पीएमसी का जो भी प्राइवेट सिक सर्टिफिकेट है उसको आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। अगर आप रेलवे हॉस्पिटल से सिक लेके आ रहे हो तो वो आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। यानी कि आपका कोई ऐसा डॉक्यूमेंट जो ये दिखा दे कि भाई आप सच में बीमार थे और इतने दिन से इतने दिन तक आप बीमार थे, इसलिए आप इस लीव को कम्यूट करवाना चाहते हो। यानी कि वो आपकी बीमारी को दिखा दे, आपकी सिक को दिखा दे कि भाई ये इतने पीरियड में सिक रहा था, तो वो वाला डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड करना है, जिसको देखकर आपका अधिकारी या आपका इंचार्ज आपकी लीव सैंक्शन कर दे। अब वो क्या होगा वो आप अपने हिसाब से देखेंगे। तो यहाँ से मैं कोई भी एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया है और यहाँ से मैं अगर व्यू करके देखना चाहूँ तो मैं इस डॉक्यूमेंट को देख सकता हूँ। उसके बाद अगर मान लीजिए ये गलत डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया है तो आप इस क्रॉस वाले बटन पे जाके और यहाँ से इसको करेंगे तो ये यस डिलीट कर देंगे तो ये डॉक्यूमेंट हमारा हट जाएगा और आप फिर से नया डॉक्यूमेंट जो भी है वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो, जो भी सही डॉक्यूमेंट है। उसके बाद हम नीचे आते हैं। नीचे आने पर आपको अपनी लीव आपके इंचार्ज या आपके ऑफिसर जिसके भी पास भेजनी हो तो यहाँ से हम उनका नाम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ मेरे ऑफिसर का नाम सेलेक्ट कर लिया है। आपको अपने इंचार्ज या आपके ऑफिसर जिस भी रूट से आपकी छुट्टी जाती है उस हिसाब से आपको भेजना है। उसके बाद हम यहाँ पे सबमिट एप्लीकेशन कर देते हैं। ये करने के बाद हम इस यस बटन पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद हमारी जो Commuted Leave थी वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है और चली गई है हमारे ऑफिसर के पास। अभी हम हमारी लीव का स्टेटस देखेंगे तो माई लीव अंडर अप्रूवल में जाएंगे तो देखिए हमारी एक ये लीव थी, तीन दिन का COL थी, तो ये अप्लाइड है। ठीक है, अब हम हमारे ऑफिसर की आईडी पे जाते हैं। अब हम लॉगिन हो चुके हैं हमारे ऑफिसर की आईडी से जिनके पास हमने हमारी लीव भेजी थी। अब ये क्या करेंगे, फिर से लीव मैनेजमेंट वाले ऑप्शन में आएंगे और यहाँ पर इनके पास leave application pending with me इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपकी लीव आपके ऑफिसर के पास कुछ इस तरीके से दिखेगी। ये यहाँ इस एक्शन बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपकी डिटेल आ जाएगी। उसके बाद वो नीचे आएंगे। नीचे आने पर यहाँ देखिए आपकी लीव का क्या टाइप है वो यहाँ से देख सकते हैं, कितने दिन की लीव है वो देख सकते हैं, क्या रीजन है और क्या डॉक्यूमेंट है, यहाँ से वो डॉक्यूमेंट को व्यू करके भी देख सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे और यहाँ से एक्शन टाइप सेलेक्ट करना है कि वो इस लीव को आगे और फॉरवर्ड करना चाहते हैं या सैंक्शन करना चाहते हैं या रिजेक्ट करना चाहते हैं। ठीक है, तो फिलहाल हमें इस लीव को सैंक्शन करना है तो हम यहाँ पे सैंक्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद ये कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, ये उनको पढ़ लेना चाहिए। उसके बाद अगर ये भी कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, अदरवाइज रिमार्क देकर इसको ये सैंक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक रिमार्क देकर इसको सबमिट कर देता हूँ, यस कर देता हूँ। तो ये लीव सक्सेसफुली सैंक्शन हो चुकी है। अब हम वापस से एम्प्लॉय आईडी पे जाते हैं। अब हम लॉगिन हो चुके हैं एम्प्लॉय की आईडी पे और फिर से हम लीव मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पे आते हैं। अब जाते हैं हम माई लीव एप्लीकेशन पे, यहाँ पे हम फाइंड करते हैं। तो आप देखिए हमने ये वाली एक COL leave apply की थी जो हमारी सैंक्शन हो चुकी है। इसको आप यहाँ से व्यू करके देख सकते हैं। आप LHAP को कैंसिल करवा के कम्यूटेड लीव सैंक्शन करवा सकते हैं, लेकिन कम्यूटेड लीव को आप सैंक्शन करवा के उसको कैंसिल नहीं करवा सकते, क्योंकि वो आपका बीमार पीरियड था और पास्ट का पीरियड था जिसको आप ऑलरेडी छुट्टी काट के आ चुके हो। अब हम लीव का बैलेंस चेक कर लेते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर देखिए माई लीव बैलेंस है, इस पर क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने पर देखिए हमारी जो LHAP का बैलेंस था वो घटकर हो गया है 143, यानी कि हमारी 6 LHAP यहाँ पर डिडक्ट हो चुकी है। जो हमने 3 दिन का यहाँ पर कम्यूटेड लीव लिया था वो 6 दिन का हमारी LHAP यहाँ से कट चुकी है। अगर आप अपना माई लीव बैलेंस यहाँ से चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी देखिए हमारा जो LHAP का बैलेंस था ये 143 हो गया है। तो इस तरीके से आप कोई भी प्राइवेट सिक आपका हो, अगर आपका कोई रेलवे हॉस्पिटल का सिक हो, कितने भी दिन का, उसको आप इस तरीके से कम्यूट करवा सकते हैं। तो गाइस ये था हमारा प्रोसीजर कि आप HRMS में किस तरीके से Sick Leave यानी कि Commuted Leave अप्लाई करोगे, किस तरीके से आपको नंबर ऑफ डेज दिखाएगा, कितनी आपकी LHAP छुट्टी कटेंगी, वो पूरा प्रोसीजर आपने इस वीडियो में सीख लिया है। तो I hope guys अब आपको बेटर समझ में आ गया होगा कि अगर आप बीमार हो जाते हैं या पीएमसी लेके आते हैं तो आपको किस तरीके से Sick Leave लेनी है, किस तरीके से उनको HRMS में अप्लाई करना है। तो गाइस आपको HRMS के Leave Module में कहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है उसके लिए मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। मैं कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट्स के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाकर दे दूं। तो I hope guys ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो यार ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।